गाइज आज हम बात करेंगे dwarf chandni plant के बारे में। chandni plant की बहुत सारी वैरायटी देखने को मिल जाती है, तो ये पॉसिबल नहीं है कि मैं एक ही video में सभी chandni plant के बारे में आपके साथ शेयर करूं। तो पर्सनली आज की इस video में हम बात करेंगे dwarf chandni plant के बारे में। dwarf chandni जो होता है ये बहुत ही ज़्यादा घना और बुशी बनता है, छोटे प्लांट पे ही अच्छी ग्रोथ लेता है ये। और इसमें आपको छोटे-छोटे फ्लावर देखने को मिल जाते हैं वाइट कलर के। और आप इस प्लांट को जितनी ज़्यादा कटिंग करोगे उतने ही ज़्यादा ये प्लांट घने बन जाते हैं और उसी में फ्लावर आना स्टार्ट हो जाते हैं और ये परमानेंट फ्लावरिंग करते हैं। अब बात करते हैं कि इस प्लांट को किस लोकेशन पे हमें रखना चाहिए। अगर आप इस प्लांट को पॉट में लगा रहे हो या फिर ज़मीन में लगा रहे हो तो आप इस प्लांट को हमेशा ऐसी लोकेशन पे लगाओ जहाँ पे पूरे दिन की सनलाइट आती हो या फिर दो से तीन घंटे की धूप मिलनी चाहिए इस प्लांट को, तो वहाँ पे अच्छी तरीके से ग्रो करेगा। और दूसरी बात, अगर आप चाहें तो इस प्लांट को ग्रीन नेट के नीचे रख सकते हैं, जहाँ पे बराबर छनी हुई धूप आती हो तो वहाँ पे भी ये प्लांट अच्छी तरीके से ग्रो करेगा। और अभी हम बात करते हैं कि इस प्लांट को किस यूज में लिया जाता है। यूज की अगर हम बात करें तो इस प्लांट को ज़्यादातर लोग हेज में लगाते हैं। आप इस प्लांट की जब आप हेज लगाओगे तो एक फीट की दूरी पे एक प्लांट को लगा दिया जाए तो ये प्लांट वन ईयर के अंदर इतना अच्छा हेज बन जाएगा कि बिल्कुल घना बन जाएगा। तो आपका जो हेज है बहुत ही बढ़िया और हेल्दी दिखेगा और उसमें कुछ फ्लावर भी आपको देखने को मिलेंगे, तो काफ़ी अच्छी लगेगी हेज। अगर आप चाहें तो इस प्लांट का हेज लगा सकते हो। और इस प्लांट को आप ज़मीन में लगा देते हो वैसे ही तो छोटे प्लांट से ही ये ट्री बन जाता है। तो इस तरीके से इस प्लांट को आप यूज कर सकते हो। और अगर आप इस प्लांट को प्रोपागेशन करना चाह रहे हो, कटिंग लगाना चाह रहे हो, तो बरसात के महीने में लगाओ या फिर बार फरवरी के महीने में लगाओ, ये दो टाइम कटिंग के लिए बेस्ट होता है। अगर आप बारिश के महीने में लगा रहे हो तो आप कटिंग का जो साइज़ लेना, पाँच से छः इंच का साइज़ ले लेना, तो आपकी कटिंग अच्छी तरीके से ग्रो करेगी, कोई भी दिक्कत नहीं है। कटिंग जब भी लगाओ आप शेडी एरिया में रखो। कटिंग को लगाने के बाद 25 से 30 दिन में आपके कटिंग में रूट आ जाए तब आप उस प्लांट को आउटडोर में रख सकते हो। स्टार्टिंग में ही अगर आपने सनलाइट में कटिंग को लगा दिया तो वहाँ पे वो जो कटिंग है आपकी सूख जाएगी, तो इसलिए कटिंग जब भी लगाओ शेडी एरिया में रख दो।
इस तरीके से आप कटिंग लगा सकते हो। और बाकी इस प्लांट का अगर आप एयर लेयरिंग करना चाहें तो जून के महीने में एयर लेयरिंग स्टार्ट हो जाती है 25 जून से। तो पूरे सीज़न बारिश के महीने में एयर लेयरिंग होती रहती है। तो हम ज़्यादातर एयर लेयरिंग ही करते हैं, एक एक फीट का पौधा बना लेते हैं। तो इस तरीके से अगर आप चाहें तो प्रोपागेट कर सकते हैं प्लांट को दो तरीक़ों से, एक तो कटिंग से और एक एयर लेयरिंग से। तो इस तरीके से हम इस प्लांट को तैयार करते हैं। और अभी हम बात करते हैं कि इस प्लांट में पानी किस तरीके से दिया जाता है। अगर आप इस प्लांट को ज़मीन में लगा रखे हो तो आपको हफ्ते में तीन बार देना है। अगर आपका प्लांट पॉट में लगा हुआ है तो आपको ये चीज़ चेक करना है कि उसकी जो मिट्टी है सूखी हुई अगर दिखे तब आप पानी लगा दो। अगर आपकी मिट्टी चिपक रही हो तो आपको पानी नहीं लगाना है। तो पॉट में आपको इस तरीके से चेक करके पानी लगाना है, डेली पानी नहीं देना है। डेली पानी दोगे तो जो रूट है वो डैमेज हो सकती है, तो इसकी वजह से आपका प्लांट पानी की वजह से भी मर सकता है। तो इसलिए पॉट में जब भी पानी लगाओ तो हमेशा चेक करके ही लगाओ। और अभी हम बात करते हैं कि इस प्लांट में खाद किस तरीके से दिया जाता है। तो खाद आप दो महीने में एक बार इस प्लांट में डाल सकते हो। और इसके अलावा अगर आप चाहें तो अगर आप घना बनाना चाह रहे हैं, जिसे बहुत ही ज़्यादा बुशी बनाना चाह रहे हैं, तो इस प्लांट को आप जितना ज़्यादा प्रूनिंग करोगे उतने ही ज़्यादा घने बनेंगे। जितने ब्रांच हो आपको उसको सारे कट कर देने हैं, तो उसमें आपको बहुत सारे ब्रांच देखने को मिलेंगे छोटे-छोटे। तो ये प्लांट बहुत ही ज़्यादा घना बन जाएगा और आपको खाद भी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि आपका प्लांट जितना ज़्यादा बुशी होगा उतने ही ज़्यादा उस प्लांट में फ्लावर आपको देखने को मिलेंगे। तो इस तरीके से आप खाद डाल सकते हो और प्रूनिंग करके आप अपने प्लांट को बहुत ही ज़्यादा बुशी बना सकते हो। तो इस तरीके से आप इस प्लांट को ग्रो एंड केयर कर सकते हो। गाइस, chandni plant के बारे में जो भी जानकारी थी मैंने इस video में शेयर कर दिया है। अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं रिप्लाई ज़रूर करूंगा। अगर आप प्लांट ख़रीदना चाहते हो तो नंबर स्क्रीन पर शो कर रहा है, आप प्लांट ख़रीद सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट video में अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।